Hello guys SK11 EXPERT channel में आपका स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो में मैं यहां पर बात करने वाला हूं जो आपको यहां पर South Australia versus Western Australia के बीच में यहां पर ऑस्ट्रेलिया वनडे कप का आपको जो फर्स्ट मैच खिलाया था दिखेगा, उसके बारे में गाइस मैं यहां पर बात करने वाला हूं। एकदम अच्छे से डिटेल में मैं यहां पर बात करूँगा, आपको सारा कुछ जानने को मिलेगा। तो आप शुरू से अंत तक वीडियो को देखते रहिएगा। दोनों टीम ने अपना स्क्वाड डिक्लेयर कर दिया है, तो हम देखने वाले हैं कौन कौन से प्लेयर इस मैच के लिए अवेलेबल है। साथ में हम लास्ट ईयर के दोनों टीम के सभी प्लेयर्स के हम यहाँ पर फुल स्टैट्स प्लस इन्फो भी देखेंगे। उसके अलावा गाइस इन्फॉर्मेशन भी आपको सभी प्लेयर्स के बारे में जानने को मिलेगी। तो चलिए गाइस ज़्यादा मैं आपको टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। पहले गाइस मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर जो ये मैच खेला जाएगा वो एडिलेड ओवल पर खेला जाएगा, जो कि आपको पता है अब साउथ ऑस्ट्रेलिया का काफ़ी अच्छा फेमस ग्राउंड है, जहाँ पर गाइस हमेशा स्पिन को मदद मिलती है। ठीक है, ओडीआई मैच हो, टेस्ट मैच हो, वहाँ पर स्पिन मदद मिलती ही है। लेकिन यहाँ पर मैं फ्रेश विकेट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, फिर भी गाइस स्पिनर्स को यहाँ पर थोड़ा सा हेल्प मिल सकता है। लेकिन आपको पता है ये पहला मैच होगा यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में काफ़ी दिनों बाद, तो मैं यहाँ पर फ्रेश विकेट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। और यहाँ पर गाइस आपके लिए बैट्समैन और फास्ट बॉलर मेरे हिसाब से की रह सकते हैं। ठीक है, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। अब चलिए गाइस यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है आपके लिए, वो है आपके लिए हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना। इस मैच की जो डेडलाइन है वो गाइस छः बजे है और गाइस मैं आपको मॉर्निंग मैं आपको मॉर्निंग में final team update देने आऊँगा लाइनअप्स आने के बाद। और गाइस 100% मेरी टीम में चेंजेस होते हैं, मैं लाइनअप्स आने के बाद चेंज करता हूं। तो जो आपको final team update मिलेगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगी। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है गाइस, आप देख सकते हैं। यहीं पर मैं आपको final team update देता हूँ। आईपीएल की मैच में भी मैंने कल आपको जो final team update दी थी बहुत यहाँ पर अच्छी गई गाइस। कैप्टन हमारे Russell, vice captain Shubman Gill बहुत कमाल के गए। तो ऐसे ही गाइस आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं final team updates, इसलिए गाइस टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो क्या करें गाइस, आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएँ, वहाँ पर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कर कर ज्वाइन कर सकते हैं गाइस। ठीक है, बाई चांस अगर लिंक काम नहीं करता है तो आप अपने टेलीग्राम में जाएँ, सिंपली सर्च करें SK11EXPERT और हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लें। अब चलिए गाइस हम पहले स्क्वाड देख लेते हैं दोनों टीम का। ये साउथ ऑस्ट्रेलिया का स्क्वाड देख सकते हैं, ठीक है। इसमें अगर आप देखेंगे इनके कैप्टन है Travis Head, vice captain Alex Carey, Wes Agar है, रियान गिब्सन है, Sam Carver, Jack Lehmann, Nick Wilder, Nick Winter, Daniel Worrall, ठीक है। तो ये यहाँ पर यहाँ पर साउथ ऑस्ट्रेलिया का स्क्वाड है। यहाँ यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो टोटल आपको यहाँ पर तेरह प्लेयर का स्क्वाड देखने को मिलेगा। तो इनमें से मेरे हिसाब से दो प्लेयर आपको बाहर दिख देखने को मिल सकते हैं। एक मेरे हिसाब से सैम कार्वर बाहर बैठेंगे और एक गाइस यहाँ पर ये मैकेंड्रू मैक्सवामी में से कोई एक खेल सकता है, विंटर भी बाहर बैठ सकते हैं।
वहीं पर गाइस अगर आप वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया का स्क्वाड देखेंगे, इनका मात्र ट्वेल्व मेंबर का ही स्क्वाड है, लेकिन इनकी टीम मुझे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रही है और लास्ट ईयर भी ये फाइनल तक खेली थी। इनके कैप्टन है मिचेल मार्श, एस्टन एगर है, जैसन बैरनडॉफ है, शॉन मार्श है, जॉस फिलिपे है, डार्सी शॉट है, एस्टन टर्नर है, एंड्रू टाई है और सैम वाइटमैन है वाइटमैन है। जितने भी गाइस इसमें आपको प्लेयर दिख रहे हैं, ज़्यादातर ऐसे प्लेयर हैं जो कि ऑस्ट्रेलिया के लिए खेल चुके हैं और कुछ बहुत कमाल के यंग प्लेयर्स हैं, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की टीम थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रही है, ठीक है। फिर भी हम बैलेंस टीम ही करने की कोशिश करेंगे, लेकिन फिर भी थोड़ा सा फेवर आप वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया को कर सकते हैं। ये लास्ट साल का, लास्ट ईयर का गाइस आप पॉइंट्स टेबल देख सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर साउथ ऑस्ट्रेलिया की टीम सबसे लास्ट ही लास्ट ईयर एक भी मैच नहीं जीत पाई थी। वहीं पर वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की टीम पाँच में से तीन मैच जीती थी और वो दूसरे नंबर पर थी और ये फाइनल तक भी गई थी, ठीक है। तो ये बात का आप ध्यान रखिएगा, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया मुझे थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रही है। लेकिन इस बार साउथ ऑस्ट्रेलिया में भी कुछ अच्छे प्लेयर्स वापस आए, जैसे कि केन रिचर्डसन, ठीक है, तो इनसे उनको काफ़ी हेल्प मिल सकती है। अब गाइज हम सीधे स्टैट्स पर चलते हैं। आपको सभी प्लेयर्स का आप लास्ट ईयर का स्टैट्स देखने को मिलेगा। ये साउथ ऑस्ट्रेलिया के आप सभी प्लेयर्स के फुल स्टैट्स प्लस इनको देख सकते हैं। ये गाइज यहाँ पर बैटिंग का है और ये यहाँ पर बॉलिंग का है। अगर गाइस यहाँ पर रन्स में देखेंगे, ट्रेविस हेड ने इनके लिए पाँच मैच में दो सौ छिहत्तर रन किए थे, एक सौ बयालीस उनका हाईएस्ट स्कोर था, पचपन का एवरेज था, एक शतक था और एक उनका अर्धशतक था। वहीं पर देखेंगे हैरी नेल्सन ने पाँच मैच में एक सौ संतानवे किए थे, चालीस के करीब का उनका एवरेज था, एक शतक एक अर्धशतक इनका था। एलेक्स कैरी ने पाँच मैच में एक सौ छब्बीस छत्तीस किए थे और वेथरल ने पाँच मैच में एक सौ चौंतीस किए थे, ठीक है। उसके अलावा गाइस अगर आप बॉलिंग का देखेंगे तो बॉलिंग में आपको यहाँ पर गाइस जो टॉप विकेट टेकर देखने को मिलेंगे वो यहाँ पर वेस एगर थे, जिन्होंने गाइस यहाँ पर टोटल ली थी पाँच मैच में सात विकेटें। उसके अलावा अगर देखेंगे तो कुछ खास किसी का परफॉर्मेंस मुझे नहीं लगा था, ठीक है। इसके चलते गाइस टीम लास्ट ईयर अच्छा नहीं कर पाई थी, लेकिन इस ईयर केन रिचर्डसन इनके पास अवेलेबल है, जो कि एक बहुत कमाल की बात है। अब चलिए गाइस हम दूसरी टीम के यहाँ पर स्टैट्स देखते हैं। ये वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के आप सभी प्लेयर्स के फुल स्टैट्स प्लस इनको देख सकते हैं। ये बैटिंग का है और ये बॉलिंग का है। इनके लिए अगर आप रन्स में देखेंगे तो इनके लिए सबसे ज़्यादा रन्स किए थे यहाँ पर सैम वाइटमैन ने पाँच मैच में 220 रन, चौवालीस का एवरेज था, तीन पचास इन्होंने किए थे, बहुत कंसिस्टेंट थे। कैमरन ग्रीन ने पाँच मैच में 210 किए थे, बहुत कमाल के यंग प्लेयर हैं, एक पचास इन्होंने किया था। जॉस इंग्लिश ने पाँच मैच में 209 किए थे, ये भी बहुत कमाल के प्लेयर हैं और इनको वर्ल्ड कप में भी सिलेक्ट किया गया है, बहुत अच्छे प्लेयर हैं। मिचेल मार्श बहुत कमाल के फॉर्म में है रिसेंट टाइम्स में, दो मैच में अस्सी रन इन्होंने किए थे, ठीक है। तो ये सब इनके कुछ अच्छे बैट्समैन थे। शॉन मार्श ने भी दो मैच में एक सौ सड़सठ रन किए थे तिरासी के एवरेज के साथ, ठीक है, तो उनका भी ध्यान रखिएगा।
उसके अलावा गाइस कर सकते हैं, भले उतना ज़्यादा रन्स नहीं किए लेकिन वो रन्स भी कर सकते हैं, ठीक है। बैरन डॉफ ने दो मैच में छः विकेटें ली थी, बहुत अच्छे लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर हैं। मैट कैली भी अच्छे बॉलर हैं, दो मैच में तीन विकेट उनके नाम पर भी थी, ठीक है। तो ये सब स्टैट्स का गाइस आप ध्यान रखिएगा। कोई भी अगर आपको प्लेयर खेलता दिखता है आपको इसमें सभी प्लेयर्स का स्टैट्स मिल जाएगा। बाई चांस मान लीजिए कोई नया प्लेयर खेलता है, इसमें अगर आपको स्टैट्स नहीं मिलता है तो मैं स्टैट्स आपको टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। इसलिए गाइस हमेशा बोलता हूँ टेलीग्राम का इंपॉर्टेंस बहुत बड़ा है, तो वहाँ पर ज्वाइन करना आप बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये गाइस मैंने आपको सारा कुछ स्टैट्स बता दिया दोनों टीमों के सभी प्लेयर्स का। अब चलिए गाइस हम यहाँ पर अपनी टीम डिस्कस कर लेते हैं। गाइस टीम डिस्कस करने से पहले मैं हमेशा आपको एक बात रिमाइंड करता हूँ कि गाइस आप टीम खुद से भी बना सकते हैं। प्लीज़ मेरी टीम आप कॉपी पेस्ट करने की कोशिश ना करें। मेरा मेन फोकस रहता है कि मैं आपको बेस्ट से बेस्ट यहाँ पर एनालिस्ट वीडियो में प्रोवाइड कर सकूँ, यानी कि सभी प्लेयर्स का स्टैट्स, इन्फॉर्मेशन ये मैं आपको अच्छे से प्रोवाइड कर सकूँ ताकि आप खुद से भी टीम बना पाएँ। लेकिन गाइस आप लोग क्या करते हैं, हर मैच में मेरी ही टीम कॉपी पेस्ट करके चलते हैं और गाइस जब जब आप लोग हारते हैं तो मुझे बहुत बुरा लगता है, ठीक है। इसलिए गाइस हमेशा ध्यान रखिए, खुद पर कॉन्फिडेंस रखिए और ज़्यादातर मैचेस की टीम खुद से बनाने की ट्राई करिए, ठीक है। मैं आपको जितना ज़्यादा स्टैट्स इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ उससे आप डेफिनेटली बहुत अच्छी टीम बना पाएंगे गाइस, ठीक है। मैं हमेशा एक ना एक रिस्क लेकर खेलता हूँ, वो अगर मेरा वर्क नहीं करता है तो मैं हार जाता हूँ, ठीक है। मैं हारता हूँ उसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप हारते हैं तो उससे मुझे बहुत दुख होती है, ठीक है। तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपको लगता है कि मैं कोई मैं अपनी टीम में किसी प्लेयर को ड्रॉप कर रहा हूँ, वो आपके लिए आपको लेना है तो प्लीज़ वो आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। आप अपने मर्जी से जो आपको चेंज करना हो आप सिंपली कर सकते हैं, ठीक है गाइस। अब यहाँ पर हम विकेट कीपर सेक्शन पर आते हैं, जहाँ पर आप देखेंगे तो Alex Carey, Josh Philippe, Sam Whiteman, Josh Inglis, Harry Nielsen, पांचों प्लेयर हैं जो कि खेलने चाहिए, पांचों प्लेयर है एक्सपेक्टेड जो कि खेलेंगे। एलेक्स कैरी आपको नहीं पता तो ऑस्ट्रेलिया के ओडीआई टीम के ये वाइस कैप्टन भी हैं और फिंच अवेलेबल नहीं रहते हैं तो कैप्टन भी हैं, ठीक है। बहुत अच्छे प्लेयर हैं, ओडीआई फॉर्मेट में बहुत अच्छा करते हैं हमेशा से, तो मैं इनको लूँगा, ठीक है। ये मेरे नंबर वन चॉइस है। अब यहाँ पर देखिए जॉस फिलिपी का कुछ खास लास्ट ईयर नहीं गया था और मैं इनको ज़्यादा टी ट्वेंटी का बैट्समैन मानता हूँ, तो मैं इनको ट्राई नहीं करूँगा, ठीक है। वैसे ये ओपन कर सकते हैं, आप ले सकते हैं। सैम वाइटमैन को आप इनसे ऊपर ले सकते हैं, ये अच्छे प्लेयर हैं सैम वाइटमैन, ये भी ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो आप इनका भी ध्यान रखिएगा। लास्ट ईयर तीन उन्होंने पचास किए थे, तो ये आपके लिए ग्रैंड लीग के अच्छे पिक है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर जॉस इंग्लिश आते हैं जो कि मिडल ऑर्डर में आएंगे, बहुत कमाल के प्लेयर हैं गाइस, मुझे इन्होंने बहुत इंप्रेस किया, ठीक है। इसी के चलते गाइस इनको जॉस इंग्लिश को ऑस्ट्रेलिया के T twenty world cup team में सेलेक्ट किया गया है एलेक्स कैरी के ऊपर। बहुत टैलेंटेड है गाइस, नो डाउट, तो मैं इनको भी लूँगा, ठीक है। ये भी विकेट कीपिंग करेंगे और बहुत अच्छे बैट्समैन हैं, तो मैं इनको भी ट्राई करूँगा। यहाँ पर हैरी निल्सन भी लास्ट ईयर बहुत अच्छा खेले थे, ये मिडल ऑर्डर में आएंगे। ज़्यादा मैं टीम्स में ट्राई करने को नहीं कहूँगा, सिर्फ ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स में ट्राई करिएगा, ठीक है। और यहाँ पर वाइटमैन को आप ट्राई करिएगा ग्रैंड लीग के यहाँ पर तीन से चार टीम्स में, ठीक है।
स्मॉल लीग में मेरे हिसाब से कैरी और इंग्लिश ही आपके लिए अच्छे ऑप्शन है, आप दोनों को लेकर जा सकते हैं। कैरी को तो आपको मस्ट पिक है, उनको तो लेकर आपको जाना ही है, वो ओपन भी करेंगे और साथ में विकेट कीपिंग भी करेंगे। अब आते हैं हम बैटिंग सेक्शन पर गाइज, जहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी ऑप्शन है। शॉन मार्श, ठीक है, number one option Shaun Marsh मेरे हिसाब से आपके लिए नंबर वन चॉइस है। बहुत अच्छे बैट्समैन हैं, एकदम कंसिस्टेंट है, हर मैच में अच्छा कर सकते हैं, बहुत एक्सपीरियंस है, ऑस्ट्रेलिया के लिए भी काफ़ी खेले हैं पहले, बहुत यहाँ पर गाइज एक्सपीरियंस है इनको, तो इनको तो मैं ज़रूर लूँगा। लास्ट ईयर भी दो ही मैच खेले थे इस टूर्नामेंट में, लेकिन बहुत अच्छा खेले थे। मार्कस स्टोनिस अनअवेलेबल है, जैक बेथरल इनकंसिस्टेंट प्लेयर है, आप ले सकते हैं अगर आपको लेना है तो। ओपन करेंगे। डार्सी शॉर्ट गाइज यहाँ पर वन डाउन भी आ सकते हैं, ठीक है। अब देखना होगा कहाँ क्या क्या करते हैं, लेकिन ओडीआई में कुछ ज़्यादा इनका परफॉर्मेंस रहता नहीं है, तो मैं इनको भी ट्राई नहीं करने वाला हूँ। आप वैसे ले सकते हैं, शॉर्ट बॉलिंग भी कर सकते हैं। टर्नर है, फिनिशिंग करेंगे, आप इनको ग्राइंडिंग में ट्राई कर सकते हैं, कुछ बॉलिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा गाइज यहाँ पर देखेंगे कैमरन बैनक्रॉफ्ट है, जैक लेहमन है, कैमरन ग्रीन मेरे लिए बहुत अच्छी पिक है, मैं इनको लूँगा गाइज, नो डाउट मैं इनको लूँगा। और मेरे हिसाब से ये ऑस्ट्रेलिया के बहुत अच्छे फ्यूचर हैं, ठीक है। बैटिंग ऑलराउंडर है, बॉलिंग भी 140 से ऊपर की स्पीड से डालते हैं, ठीक है, तो ये इनको मैं ज़रूर लूँगा, ठीक है गाइज। उसके अलावा गाइज नीचे से गिब्सन लास्ट ईयर एक ही मैच खेले थे, लेकिन उसमें अच्छा खेले थे, ठीक है, तो आप इनको ग्राइंडिंग में ट्राई कर सकते हैं। लेहमन मैं उतना रिकमेंड नहीं करूँगा। यहाँ पर गाइस शॉर्ट को ले सकते हैं या फिर बेथरल को, इन दोनों को ले सकते हैं या फिर टर्नर को, ये तीनों को मैं रिकमेंड करूँ। गाइज अभी के लिए मैं यहाँ पर बैनक्रॉफ्ट तो अवेलेबल है नहीं, तो मैं आपको बोलूँगा शॉर्ट और वेथरल में से अभी आप किसी एक को ले लें। ग्राइंडिंग में आप टर्नर को ले सकते हैं जो कि फिनिशिंग करेंगे, ठीक है। अभी के लिए मैं शॉर्ट को ले रहा हूँ जो कि थोड़ी सी बॉलिंग भी कर सकते हैं, ठीक है, तो मैं उनको ले रहा हूँ। यहाँ पर गाइज कैमरन ग्रीन को आप गाइज ध्यान रखिएगा, बहुत अच्छे प्लेयर है ये, ठीक है, और मेरे हिसाब से मस्ट भी आपके लिए रहने चाहिए, भले ही सिलेक्शन कम है लेकिन बहुत अच्छे प्लेयर है। और यहाँ पर गाइज नीचे से यहाँ पर हंट और गार्डनर के खेलने के बहुत कम चांस है कार्डर के। अब आते हैं हम ऑलराउंडर सेक्शन पर, जहाँ पर मिचेल मार्श, ट्रेविस हेड, ये दोनों प्लेयर को हमें सबसे पहले सेलेक्ट करना है गाइस। मिचेल मार्श बॉलिंग भी करेंगे और अभी जो रिसेंट इनका फॉर्म है वो मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट है। अगर आपने ऑस्ट्रेलिया के मैचेस फॉलो किए होंगे गाइस, तो ये इकलौते ऐसे बैट्समैन थे जिन्होंने बांग्लादेश में भी रन बनाए, वेस्ट इंडीज़ में भी रन बनाए, सारी जगह इन्होंने रन बनाए, ठीक है। तो बहुत अच्छे प्लेयर हैं, बहुत अच्छे ऑलराउंडर हैं, बॉलिंग भी पाँच से छः ओवर डाल सकते हैं मीडियम फास्ट। नेक्स्ट मैं ट्रेविस हेड को लूँगा, ये बहुत अच्छे बैट्समैन है गाइस, ऑस्ट्रेलिया के लिए भी काफ़ी खेल चुके हैं, टेस्ट मैचेस में अभी भी खेलते हैं ऑस्ट्रेलिया के लिए, ठीक है, बहुत अच्छे प्लेयर ये भी हैं, तो मैं इनको भी ट्राई करूँगा, ठीक है। और ये भी पार्ट टाइम ऑफ स्पिन डाल सकते हैं। यहाँ पर गाइज एस्टन एगर हैं जिनको आप ले सकते हैं, जो कि बैटिंग भी करेंगे और साथ में लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स भी डालेंगे। और गाइज मैं यहाँ पर ज़्यादा किसी को मैं ट्राई करने को नहीं कहूँगा, एक आप एगर को ले सकते हैं। लेकिन अभी के लिए हम बॉलिंग सेक्शन पर चलते हैं, जहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी ऑप्शन है।
पहले यहाँ पर नंबर वन चॉइस जो मेरे लिए है वो यहाँ पर है केन रिचर्डसन। बहुत कमाल के फास्ट बॉलर हैं, ऑस्ट्रेलिया की T twenty world cup team में भी इनका सिलेक्शन हुआ है, बहुत कमाल के प्लेयर हैं, ठीक है, बहुत अच्छे बॉलर हैं, मैं इनको ज़रूर लूँगा, विकेट टेकर है। नेक्स्ट मैं गाइज एंड्रू टाई को लूँगा, इनको अनफॉर्चुनेटली इनका सिलेक्शन नहीं हुआ ऑस्ट्रेलिया की टीम में, मुझे बहुत दुख हुआ पर्सनली, लेकिन मैं इनको लूँगा गाइज, ठीक है। ये भी विकेट टेकर हैं और अभी ये 140 से ऊपर डालने लगे, ठीक है, जो कि एक और कमाल की बात है, ठीक है, तो मैं इनको भी यहाँ पर ट्राई करूँगा। अब देखिए गाइज मेरे पास सत्रह क्रेडिट बचते हैं। अगर यहाँ से मैं यहाँ पर आप देखेंगे तो आपके पास ऑप्शन क्या क्या है। जाय रिचर्डसन नहीं खेलेंगे, स्क्वाड में नहीं है, इग्नोर करिए, सिलेक्शन बहुत हाई है लेकिन नहीं खेलेंगे। यहाँ पर गाइस जेसन बैरनडॉफ है, बहुत अच्छे फास्ट बॉलर, का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था, ठीक है, और ये भी ऑस्ट्रेलिया के लिए खेल चुके हैं। ये है वेस एगर हैं, ये भी एक विकेट टेकर हैं, मैट कैली भी बहुत अच्छे फास्ट बॉलर हैं। तो ये तीन आपके लिए बहुत अच्छी ऑप्शन है गाइस, ठीक है, जिनको आप प्रेफर कर सकते हैं और मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा। तो गाइज़ यहाँ पर कंफ्यूजन है कि हम यहाँ पर बैरनडॉफ को लें, वेस एगर को लें या फिर मैट कैली को लें। मैट कैली को फिर भी आप ग्रैंड लीग के लिए रख सकते हैं, लेकिन बॉलर अच्छे हैं गाइज, मैट कैली को इग्नोर मत करिएगा, ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करिएगा, ठीक है। यहाँ पर स्मॉल लीग के लिए अभी के लिए बैरनडॉफ, उसके अलावा वेस एगर और एक और यहाँ पर हमारे ऑलराउंडर है एस्टन एगर। इन तीन प्लेयर में से मुझे दो लेना है, थोड़ा कन्फ्यूजन है कि मैं किसे लूँ। तो गाइज़ यहाँ पर मैं अभी के लिए, आपको पता है मैं वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया को थोड़ा फेवर करूंगा, तो मैं यहाँ पर बैरनडॉफ को तो पिक करूंगा ही, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए वेस एगर ही हमारे लिए बचते हैं, मैं उनको लूँगा। आप नो डाउट यहाँ पर एस्टन एगर भी ले सकते हैं, वो कैसे ले सकते हैं गाइज, उसके लिए आपको यहाँ पर डार्सी शॉट को ड्रॉप करना होगा, देन उनकी जगह आप वेथरल ले पाएंगे। उसके बाद गाइज फिर आप बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर वेस एगर या फिर वैन बैरनडॉफ, इन दोनों में से किसी एक को हटाकर आप यहाँ पर एस्टन एगर को ले पाएंगे, ठीक है। तो आप इस तरीके से गाइज एस्टन एगर ले सकते हैं, तो वो भी आपके लिए कॉम्बिनेशन ठीक है, लेकिन मैं अभी के लिए इसी कॉम्बिनेशन के साथ जाना पसंद करूंगा। और ये मेरा गाइज बनता है टीम का प्रीव्यू। इसमें गाइज आप चाहे तो इंग्लिश की जगह भी यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है, इंग्लिश की जगह पर भी चाहे तो आप प्रेफर कर सकते हैं यहाँ पर, आप अगर आपको लेना हो तो यहाँ पर एस्टन एगर, ठीक है, वो भी ठीक रहेंगे, लेकिन इंग्लिश मुझे बहुत पसंद है इसलिए मैं उनको ट्राई करूँगा गाइज। अब यहाँ पर हम आते हैं सी वी सी के ऑप्शन पर गाइज, ठीक है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की अगर मैं ऑप्शन की बात करूँ तो स्मॉल लीग के हिसाब से जो आपके लिए अच्छे ऑप्शन है वो मेरे हिसाब से मिचेल मार्श है, ट्रेविस हेड है, एलेक्स कैरी है, ठीक है, ये तीन प्लेयर हैं। और ये तीन मैं आपको नंबर वन बोलूँगा, फिर शॉन मार्श भी काफ़ी कंसिस्टेंट है, उनको भी प्रेफर कर सकते हैं, लेकिन मेरे लिए मिचेल मार्श, ट्रेविस हेड और एलेक्स कैरी मेन पिक्स हैं, ठीक है, सीवीसी के लिए स्मॉल लीग में सेफ। ग्रैंड लीग की तो मैं अभी बहुत कमाल कमाल के आपको ऑप्शन दूंगा, तो मेरे अभी के लिए कैप्टन मिचेल मार्श रहेंगे नो डाउट। वाइस कैप्टनसी बहुत मैं सोच रहा था मैं किसे दूं, अभी के लिए मैंने ट्रेविस हेड को ही दिया है। आप यहां पर चेंज करके एलेक्स कैरी भी कर सकते हैं, उसके अलावा शॉन मार्श भी कर सकते हैं, ठीक है, तो ये बात का आप ध्यान रखिएगा। उसके अलावा गाइज अब बात आती है ग्रैंड लीग में हम कैप्टन वाइस कैप्टन किसे करें। ग्रैंड ग्रैंड लीग में नंबर वन जो आपके लिए ऑप्शन है सीवीसी की वो है कैमरन ग्रीन। ये गाइज ये बंदा आपके लिए पाँच से छः ओवर बॉलिंग भी कर सकता है, साथ में बहुत अच्छी बैटिंग भी करता है, ठीक है। तो ये आपके लिए नंबर वन ग्रैंड लीग का कैप्टन का ऑप्शन बनता है सीवीसी का। सिलेक्शन भी बहुत कम है, प्लेयर बहुत टैलेंटेड है, ठीक है। तो आप इनको ग्रैंड लीग में जरूर सीवीसी ट्राई करिएगा। उसके अलावा गाइस मैं बात करूँ तो यहाँ पर जॉश इंग्लिस है, बहुत अच्छे प्लेयर, उनको कर सकते हैं। और बॉलिंग में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर एंड्रू टाई है और केन रिचर्डसन है, ठीक है। तो ये चार प्लेयर्स आपके लिए ग्रैंड लीग के सीवीसी के बहुत अच्छे ऑप्शन है, ठीक है। तो आप इन सब का ध्यान रखिएगा। एक बार फिर से बोल रहा हूँ गाइस, आप चाहें तो मेरी टीम कॉपी पेस्ट नहीं भी कर सकते हैं। एक और कॉम्बिनेशन मैंने आपको बताया है जो कि ज़्यादा सेफ है, आप चाहें तो उस कॉम्बिनेशन को भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको फोर्स बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ कि आप मेरी टीम के साथ ही जाएँ गाइस, ठीक है। तो ये बात का आप हमेशा ध्यान रखिए। तो ये गाइस अभी के लिए टीम बनती है, इसमें हो सकता है मैं कुछ चेंजेस कर लूँ और यहाँ पर ज़्यादा चांस रहते हैं कि मैं हमेशा अपनी टीम में कुछ ना कुछ चेंजेस करता ही हूँ। तो गाइस जो हमेशा की तरह आपको final team update मिलेगी ना, वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगी और फाइनल टीम काफ़ी इंपॉर्टेंट बनती है, final team update. तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर ज्वाइन कर लें। भले ही आप हमारी मेरी टीम कॉपी पेस्ट ना करें, फिर भी गाइज आप मेरी एक बार टीम देख लीजिएगा फाइनल मॉर्निंग में, उससे हेल्प लेकर आप खुद से भी टीम कर पाइएगा, ठीक है। लेकिन टीम जरूर आप एक बार देखिएगा। और बाई चांस कोई नया प्लेयर खेलता है तो उसका कंप्लीट स्टैट्स भी मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा गाइस। तो कुल मिलाकर इंपॉर्टेंट बात यही है कि अगर आप ये मैच खेल रहे हैं तो आपके लिए टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फाइनल टीम अब फाइनल अपडेट काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाती है गाइस, ठीक है। तो ये बात का आप हमेशा ध्यान रखें। तो अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया हमारे टेलीग्राम चैनल पर तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, उस पर सिंपली क्लिक करें और हमारे टेलीग्राम चैनल पर गाइस ज्वाइन कर लें, ठीक है। final team update आपको वहाँ पर मिल जाएगी गाइस, ठीक है। अब बाई चांस लिंक काम नहीं करता है तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया, आप अपने टेलीग्राम में जाइए, कैसे भी करके आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर जरूर ज्वाइन करना है गाइस, ठीक है। तो उस बात का आप ध्यान रखिएगा। उसके अलावा गाइस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको पांच कमाल की न्यू फैंटेसी एप्लीकेशन का लिंक लिंक मिलेगा, जिसमें आपको डेली आईपीएल के मैचेस में फ्री गिव अवे मिल जाएगी, ठीक है। तो आप पांचों में से जो एप्लीकेशन आपको अच्छी लगे आप प्रेफर कर सकते हैं। मेरे हिसाब से तो पांचों एप्लीकेशन बेस्ट है, फिर भी गाइस आपको जो पसंद है आप उसमें खेल सकते हैं। पांचों में आपको डेली फ्री गिव अवे मिल जाती है, ठीक है। और जो नंबर वन एप्लीकेशन रहेगी ना गॉप्स की, वो तो सबसे बेस्ट है, उसमें ज़रूर खेलिएगा। उसमें आपको डेली ट्वेंटी फाइव के थर्टी के इस तरीके का गिव अवे मिलता है। साथ में बारह लाख से ऊपर आप गॉप्सकी में पूरे आईपीएल के लीडर बोर्ड में जीत सकते हैं, ठीक है। तो ज़रूर गॉप्सकी को ट्राई करिएगा, गॉप्सकी एप्लीकेशन को। और भी काफ़ी सारे एप्लीकेशन है जैसे कि Vision 11, उसमें भी आप बहुत अच्छा विनिंग कर सकते हैं। स्पॉट से है जिसमें कंपटीशन बहुत कम है, ठीक है। तो गाइस आपको पांच बहुत कमाल की एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, पांचों में आप एकदम फ्री में खेल सकते हैं। तो चाहे तो गाइस आप पांचों को ट्राई कर लीजिएगा, ठीक है। पांचों का लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, एज वेल एज मैं यहाँ पर कॉमेंट में भी पांचों का लिंक यहाँ पर पिन कर दूंगा पांचों।